अब वो जो पोर्शन है उसकी तैयारी नॉर्मली स्टूडेंट्स की नहीं हो पाती है। अगर कोई चाहता है कि मुझे थोड़ा टाइम लेके प्रिपेयर करना है, they can enroll in this batch, because इसमें आपका 26 के एग्जाम को टारगेट करके आपका प्रिपरेशन और शेड्यूल बनाया गया है।
सत्यजीत सर और कैलाश सर है, तो सर कौन इस बैच का बेनिफिट ले सकता है, कौन से स्टूडेंट्स इस बैच को टारगेट करेंगे sir?
So it's a comprehensive manner. और क्योंकि आपके पास अभी टाइम है दो साल का, तो आपको कोई हड़बड़ी भी नहीं है कि सर ये डेरिवेशन बाद में देख लेता हूँ, अभी टाइम कम है। नहीं, आपके पास टाइम है, इसलिए it's a comprehensive course.
Hello दोस्तों, तो जैसा स्टूडेंट्स आप लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे थे श्रेष्ठ बैच का, तो दोस्तों ये है हमारा श्रेष्ठ बैच उन स्टूडेंट्स के लिए जो एग्जाम को लिखने की तैयारी कर रहे हैं 2026 में, ठीक है, जो 2026 में तैयारी कर रहे हैं एग्जाम को लिखने के, स्पेशली कौन सा एग्जाम, ईएससी लिखना चाहते हैं, चाहे वो gate लिखना चाहते हैं, चाहे वो कोई psu लिखना चाहते हैं, जैसे आईओसीएल, एचपीसीएल, बार्क, सीआईएल, इन लोगों के इंडिविजुअल एग्जाम्स होते हैं। तो अगर आप, ठीक है, इन सारे एग्जाम्स को टारगेट कर रहे हो, अपनी प्रिपरेशन के लिए टारगेट कर रहे हो, तो आपके लिए मात्र एक बैच का सॉल्यूशन हम लेके आए हैं, ठीक है, ESE plus GATE plus psu batch. और ये उन बच्चों, ठीक है, वो बच्चे इसका लाभ उठा सकते हैं जो 2026 में, ठीक है, लिखना चाहते हैं। जो लोग 2025 में लिखना चाहेंगे उनके लिए भी जल्दी ही गुड न्यूज आ रहा है, एक हफ्ते का टाइम दीजिए, उनके लिए भी हम, ठीक है, जल्दी गुड न्यूज ला रहे हैं। तो 2026 के एग्जाम के लिए है, कौन ले सकता है ये बैच, ये हम जानना चाहेंगे। हमारे साथ बैंगलोर स्टूडियो से सत्यजीत सर और कैलाश सर है। तो सर कौन इस बैच का बेनिफिट ले सकता है, कौन से स्टूडेंट्स इस बैच को टारगेट करेंगे sir?
Sir, thank you sir, welcome all the students, welcome Ankit sir, Kailash sir. क्योंकि हम लोग अभी uh, देख रहे हैं कि 26 में जिनको टारगेट करना है, 25 के लिए भी हम बैचेस कंटिन्यू कर रहे हैं। और अभी जैसे कि सर ने बोला कि we are going to launch some new batches also, but जो थोड़ा लॉन्ग टर्म प्रिपरेशन करना चाहते हैं, हो सकता है कि आप सेकेंड ईयर में हो, आप थर्ड ईयर में हो, आपके पास अभी टाइम है कि आप आराम से पढ़ना चाहते हैं, हड़बड़ी में नहीं पढ़ना चाहते हैं, तो उन स्टूडेंट्स के लिए स्पेशली जो कि second year third year students हैं, यस। और अगर कोई चाहता है कि सर मैं फोर्थ ईयर में हूँ, लेकिन मैं शायद थोड़ा सर टाइम लेके, मुझे टाइम लगता है प्रिपरेशन करने के लिए, मैं टाइम लेके पास आउट होने के बाद देना चाहता हूँ, उन सारे स्टूडेंट्स के लिए। और कुछ स्टूडेंट तो पूछते हैं सर मैं फर्स्ट ईयर में हूँ, क्या मैं ले सकता हूँ, उनके लिए भी ये बैच सुटेबल होगा। तो I can say that all the four years of BTech and अगर कोई चाहता है कि मुझे थोड़ा टाइम लेके प्रिपेयर करना है, they can enroll in this batch, because इसमें आपका 26 के एग्जाम को टारगेट करके आपका प्रिपरेशन और शेड्यूल बनाया गया है।
डेफिनेटली सर, आपकी बात में मैं एक और बात ऐड करना चाहूंगा। ये केवल कॉलेज गोइंग स्टूडेंट्स के लिए नहीं है, रैदर उन बच्चों के लिए भी है जो कि जॉब कर रहे हैं, जो कहीं पे जॉब कर रहे हैं, जिनके पास दिन में सुबह नौ बजे से शाम के छह बजे तक नौकरी का उनका प्रेशर रहता है, कोई ऐसी कंडीशनें हैं, कुछ उनके ऐसे हालात हैं कि साहब वो बिना नौकरी छोड़े तैयारी नहीं कर सकते हैं। वो एक ब्रेड अर्निंग मेंबर है अपने सोसाइटी के, अपने फैमिली के, तो वो लोग जॉब के साथ भी तैयारी करना चाहते हैं। तो इस कोर्स में क्या होगा कि आपका जो क्लास का जो ड्यूरेशन होगा वो कम होगा और हौले हौले आपको पढ़ाया जाएगा। तो ये आपको बहुत बेनिफिट करेगा कि आप धीरे धीरे अपनी तैयारी करना चाहते हैं, स्लो पेस पे तैयारी करना चाहते हैं, उतना ज्यादा अभी स्ट्रेस नहीं लेना चाहते हैं पच्चीस के एग्जाम का। आप चाहते हो कि नहीं यार मैं स्लो एंड स्टडी जीतूंगा, कछुए की तरह, मैं खरगोश की तरह बहुत तेजी से अभी नहीं भागना चाहता हूं, क्योंकि मुझे रेस अल्टीमेटली जीतनी है, मुझे सिलेक्शन चाहिए। तो इसी के लिए साहब आपका बैच आ गया है और हमारा जो बैच है वो Shreshth ESE plus GATE plus PHU है, ठीक है। ये हमारा बैच डी है। इसका कॉस्ट अभी पंद्रह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपीज है। ओरिजिनल कॉस्ट से काफी डिस्काउंट पे मिल रहा है, पंद्रह हजार नौ सौ निन्यानवे है। अब आप बोलोगे कि सर बहुत कुछ यूट्यूब पे होता है तो हम लोग यहाँ पे बैच क्यों लेना चाहें, वो सारी चीजें अभी आपको बताई जाएंगी कि पेड बैचेस के क्या-क्या फायदे हैं, तो सारी चीजें यहाँ आपको बताई जाएंगी। सबसे पहले क्या-क्या बेनिफिट है ये मैं जानना चाहूंगा। Kailash sir please.
Sir, hello sir, uh, thank you Ankit sir. So I welcome all the students to this session. So basically इस श्रेष्ठ बैच में क्या रहेगा ना, इट इज फॉर 2026, 2026 के लिए है। और ये जो कोर्स रहेगा it will be for both GATE plus ESE, यानी कि जो बच्चे GATE एंड ESE दोनों एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं ना, सो उनके लिए ये बैच बेनिफिशियल रहेगा। इधर बेसिकली क्लासेस हम लोग कैसे लेंगे, लाइव क्लासेस रहेगा, एक एक बार रिकॉर्डेड सेशंस भी आएंगे डिपेंडिंग अपॉन सब्जेक्ट्स। अगर एक छोटा सा सब्जेक्ट रहा तो उसका रिकॉर्डेड सेशन भी आपको प्रोवाइड करेंगे। तो इसी के साथ साथ नॉट ओनली दी लेक्चर्स, इसी के साथ साथ हम लोग आपको प्रोवाइड करेंगे DPPs, daily practice questions, that is for GATE students and ESE students. Plus additionally, additionally ESE students के लिए क्या मिलेगा, एक प्रैक्टिस शीट। सो इसी के साथ साथ हर हफ्ते नहीं तो हर दो हफ्ते के बाद आपको टेस्ट रहेगा based on the completion of syllabus, syllabus of the subject. Next, so ये जो कंप्लीट कोर्स है ना, ये कंप्लीट कोर्स रहेगा भाई साहब for about 1500 plus hours. So इस 1500 प्लस आवर्स में आपको technical and non technical completely each and everything cover होगा। क्या बोलते हो Satyajit sir, you want to add something sir?
हाँ हाँ सर, अ, जैसे कि अंकित सर ने भी हाईलाइट किया था कि जो प्रिपरेशन है, देखिए हम जो प्रिपरेशन कर रहे हैं तो बहुत स्टूडेंट्स gate के लिए प्रिपेयर कर रहे होंगे, कुछ लोग एक्सक्लूसिव ईएसई के लिए कर रहे होंगे, कुछ लोग शायद gate प्लस ईएसई कर रहे होंगे। जब हम ईएसई के बारे में बात कर रहे हैं तो ईएसई में तीन स्टेज होता है। एक होता है प्रीलिम्स, जो कि आपका एमसीक्यू बेस्ड होता है, सारे क्वेश्चंस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होते हैं। लेकिन ईएसई में मेंस होता है जो कि सब्जेक्टिव होता है, उसमें आपको न्यूमेरिकल्स को पूरा स्टेप वाइज सॉल्व करना पड़ता है या फिर थ्योरेटिकल क्वेश्चंस को डिस्क्रिप्टिव वे में लिखना पड़ता है। अब वो जो पोर्शन है उसकी तैयारी नॉर्मली स्टूडेंट्स की नहीं हो पाती है, जिससे कि उनको ईएसई मेंस में और कभी-कभी इंटरव्यू में भी दिक्कत होता है। क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, अगर आप सिर्फ फॉर्मूला पढ़ के आप चले गए हो तो फॉर्मूला पढ़ के आप चले गए, आपने क्वेश्चन सॉल्व कर लिया, लेकिन अगर आपको फॉर्मूले के पीछे का थ्योरी नहीं पता है या फिर उसका डेरिवेशन का आइडिया नहीं है तो इंटरव्यू में आपके नंबर कट जाते हैं। इंटरव्यू में ऐसा कुछ वो पूछ लेते हैं, आपने हो सकता है कि उसी क्वेश्चन को प्रीलिम्स में सॉल्व कर लिया, आपके फुल मार्क्स आए हैं, लेकिन इंटरव्यू में आपको क्योंकि उसका बैकग्राउंड नहीं पता है तो you are going to face difficulty. और वहीं पे आपके अगर 20-30 नंबर कम हो जाते हैं तो आपका सिलेक्शन और नॉन सिलेक्शन के बीच का फर्क हो जाता है। इसलिए जब हम तैयारी कर रहे हैं, यहाँ पे सिर्फ हम gate का तैयारी नहीं कर रहे हैं, हम ईएसई का भी तैयारी कर रहे हैं। प्लस आपको ये चीज भी ध्यान रखना है कि अगर आप psu टारगेट कर रहे हो, अगर आप एमटेक टारगेट कर रहे हो, तो बहुत सारे आईआईटीज में भी इंटरव्यूज होता है फॉर एमटेक, प्लस psu में भी आपका इंटरव्यूज होता है। तो ठीक है, our aim is to crack the exam. आपको रिटन टेस्ट में तो अच्छा करना ही है, मतलब gate में तो अच्छा करना ही है, ईएसई में अच्छा करना है, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर आप MTech specially in top IITs, IIScs, NITs में करना चाहते हो and you want to crack the PSUs, तो आपको इंटरव्यू पार्ट में भी ध्यान देना होगा अभी से। नॉर्मल स्टूडेंट्स क्या पूछते हैं, सर मेरा gate में नंबर आ गया है, सर अब मैं इंटरव्यू बता दीजिए क्या करना है। अगर आपके तैयारी के दौरान ही आपने सारे चीजों को ऐसे पढ़ा है कि आपको हर चीज का बैकग्राउंड पता है, तो आपको इंटरव्यू के लिए ऐसे अलग से कुछ तैयारी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। हाँ, आंसरिंग कैसे करना है, यस, बिहेवियर क्या होना चाहिए, मैनरिज्म क्या होना चाहिए, कुछ जनरल चीजें वो हम आपको जब आपका मेंस क्लियर हो जाएगा वो बताएँगे। लेकिन पूरा जो सब्जेक्ट रिलेटेड चीजें हैं वो तो हम आपको एक हफ्ते में या दस दिन में नहीं बता सकते, वो आपको प्रिपरेशन के दौरान ही करना पड़ेगा। और इसीलिए हम जब पढ़ा रहे हैं, we are not only going to tell you कि चलो ये फॉर्मूला है, ये क्वेश्चन है, पुट कर देना आंसर आ जाएगा, नहीं, we are going to give you the background of the formula and the related theory to it. So it's a comprehensive manner. और क्योंकि आपके पास अभी टाइम है दो साल का, तो आपको कोई हड़बड़ी भी नहीं है कि सर ये डेरिवेशन बाद में देख लेता हूँ, अभी टाइम कम है। नहीं, आपके पास टाइम है, इसलिए it's a comprehensive course.
डेफिनेटली सर, डेफिनेटली बच्चों को मैं एक चीज ये भी बताना चाहूँगा, देखो आपको यहाँ पे लाइव प्लस रिकॉर्डेड लेक्चर्स मिलेंगे। अगर किसी कारणवश आपकी लाइव क्लास छूट जाती है तो आप उसे रिकॉर्डेड भी देख सकते हो, एन नंबर ऑफ टाइम्स देख सकते हो। आपको स्टार्टिंग में ही पूरा लेक्चर प्लानर मिल जाएगा pw के ऐप पे, और हम आपको भी दिखाने भी वाले हैं इसी सेशन में, जस्ट दो चार मिनट बाद आपको दिखाएँगे। डाउट इंजन की फैसिलिटी आपके पास अवेलेबल है, आप किसी पर्टिकुलर स्लाइड पे जाके डाउट भी पूछ सकते हो, ये भी आपको हम अभी यहाँ पे साक्षात इसमें दिखाएँगे। सबसे बड़ी चीज, ईएससी और gate के पीवाईक्यूज आपको क्विज के फॉर्मेट में मिलेंगे, ठीक है। जब भी क्विज के फॉर्मेट में कोई चीज मिलती है ना तो हमें बहुत अच्छी लगती है, क्योंकि वो रिवॉर्डिंग होता है। जब मैं जवाब डालता हूं तो वो जवाब हरी बत्ती जलाता है कि लाल बत्ती जलाता है, वो मेरे लिए बड़ा रिवॉर्डिंग होता है, तो वो आपके लिए एक बहुत बेनिफिट होगा। बेस्ट फैकल्टीज यहाँ पे है, ये आपको पता ही है। टॉपिक वाइज प्रैक्टिस शीट मिलेगा, वीडियो सॉल्यूशन मिलेगा आपको, डीपीपीज मिलेंगे, प्रैक्टिस शीट मिलेंगे, उनके वीडियो सॉल्यूशन मिलेंगे। रेगुलर बैचेस में टेस्ट कंडक्ट किए जाते हैं, वीकली बेसिस पे टेस्ट कंडक्ट किए जाते हैं, gate और ईएससी दोनों के पैटर्न पे, टेक एंड नॉन टेक दोनों के पैटर्न पे, तो काफी ज्यादा फायदा है यहाँ पे। फिर आपको 1500 प्लस, ठीक है, घंटे का आपको कंटेंट मिल रहा है, लाइव एंड रिकॉर्डेड दोनों को मिला के 1500, ठीक है, डेढ़ हजार, ठीक है। आप क्लास में जब पढ़ोगे तो आपको पोल मिलेगा, लाइव चैट होगा फैकल्टी के साथ। ऐसा नहीं है कि फैकल्टी बोले जा रहा है और आपका कोई डाउट है तो साहब वो देन एंड देयर वहीं पे सॉल्व किया जाता है क्लास में, ठीक है। तो सारे डाउट्स क्लास में सॉल्व किए जाते हैं। आपका इंटरैक्टिव क्लासेस रहता है, खड़े रह के फैकल्टी पढ़ाता है। हमारे यहाँ भाई बैठ के नहीं पढ़ाता है कि पता चला फैकल्टी भी आराम में है, बच्चे भी आराम में है, दोनों आराम में है, रिजल्ट भी आराम में है, तो ऐसा नहीं होने वाला है यहाँ पे, ठीक है। आपको शॉर्ट नोट्स दिए जाते हैं गेटोपीडिया के फॉर्मेट में, और ये, ठीक है, pw का बहुत बड़ा यूएसपी है यहाँ पे। मेंटरशिप गाइडेंस मिलता है आपको हर एक फैकल्टी का यहाँ पे टेलीग्राम ग्रुप हो, चाहे मैं हूँ, सत्यजीत सर हो, कैलाश सर हो, बादल सर हो, मृगांक सर हो, ठीक है, शोभित सर हो, और हमारी टीम में एक और सर भी जुड़े हैं, वो भी, ठीक है, जल्दी ही आपको टेलीग्राम पे मिलेंगे। तो इतने सारे बेनिफिट है स्टूडेंट्स डैशबोर्ड, रेगुलर टेस्ट, तो आप अपनी प्रोग्रेस को चेक कर सकते हो। भैया ये सब चीजें आपको पेड बैचेस में मिलने वाली है और ये बहुत अच्छी ऑफरिंग है। क्यों Kailash sir?
Yes sir, sir इधर ना सब कुछ मिल रहा है सर बच्चों को। बच्चों को क्या है ना सर, क्लास करेक्टली अटेंड करना चाहिए, उसी के साथ साथ प्रिपरेशन ठीक तरह से करना चाहिए सर। अभी हम लोग ना सर इधर हमारे ऐप में ईच एंड एवरीथिंग रेडी रहता है sir. What will be their future schedule, schedule क्या है सर इस बैच का? सो, जो बैच स्टार्ट होने वाला है वो स्टार्ट होगा सर मंडे से, that is from twenty May two thousand twenty four. और पहला सब्जेक्ट रहेगा इरिगेशन इंजीनियरिंग।
सो, पहला सब्जेक्ट रहेगा इरिगेशन इंजीनियरिंग। और क्लास का टाइमिंग क्या है, बहुत बहुत सारे बच्चों का यही डाउट रहता है सर, क्लास का टाइमिंग इधर लिख दिया सिक्स टू टेन थर्टी, अरे सर साढ़े चार घंटे कंटिन्यूस नहीं बैठ सकते। भाई साहब साढ़े चार घंटे का कंटिन्यूस शेड्यूल नहीं रहता है, छह से आठ दो घंटे का क्लास रहता है, बाद में आपको आधे घंटे का ब्रेक मिलता है for relaxation and for having dinner, उसके बाद में फिर से दो घंटे का क्लास रहता है। इस बीच में क्या हो जाता है ना sir, even you can ask your doubts in between also. So session के एंड में नहीं तो बीच में भी आप डाउट को पूछ सकते हो। यह है कंप्लीट शेड्यूल। ये जो शेड्यूल है आपको ऐप में मिल जाएगा। सो, ऐसा नहीं है कि रैंडमली एक सब्जेक्ट स्टार्ट कर दिया बाद में देखेंगे करके, नहीं, each and everything is plan in a proper way. And आप देख सकते हो कि यह है टेक्निकल सब्जेक्ट्स के लिस्ट। सो, पहला सब्जेक्ट जो स्टार्ट होने वाला है ट्वेंटियथ में, वो भी मंडे से छह बजे शाम को, एंड नेक्स्ट उसके बाद में एनवायरमेंटल कंटिन्यूड थिंग्स। नेक्स्ट इसके बाद नॉन टेक, मैथमेटिक्स, ये सभी सब्जेक्ट्स कब होंगे? सो, इसका टाइम रहेगा morning to morning eight A M to ten A M, that is from Monday to Friday. और एक चीज मैं बताना भूल गया, ये भी टेक्निकल सब्जेक्ट जो चलेंगे मंडे टू फ्राइडे चलेंगे, सैटरडे संडे आपको लीव रहेगा, यानी कि हॉलीडे रहेगा। ये जो हॉलीडे रहेगा ना, this is not only for enjoyment, जो एक हफ्ते में जो पढ़ा है आपको उसे आपको रिवाइज करना है, और जो संडे को जो टेस्ट आएगा ना उसके लिए आपको प्रिपेयर करके ठीक तरह से आपको लिखना है। सतीश सर कुछ ऐड ऑन करना चाहते हो सर?
हाँ, जैसे कि सर ने बताया, मैं उसी को खाली लिख देता हूँ। तो आपका जो शेड्यूल रहेगा वो क्या रहेगा, मंडे, जैसे कि मैंने सर ने बताया उसको थोड़ा खाली थोड़ा समराइज कर लेते हैं। मंडे टू फ्राइडे आपका सिक्स पी एम, तो कॉलेज गोइंग स्टूडेंट्स के लिए, वर्किंग प्रोफेशनल्स के लिए, सबके लिए ये टाइम सुटेबल है। Six P M to ten thirty P M, ये क्या है, combination of two classes, ठीक है, combination of two classes, two hours का ईच, ठीक है ना।
two classes.
तो आराम से आप सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। एंड सैटरडे संडे क्या करना है, पढ़ाई करना है। हो सकता है कि कुछ पेंडिंग लेक्चर्स आपके बचे हो तो आपको पेंडिंग खत्म करना है, प्लस टेस्ट देने हैं, प्लस डीपीपी जो आपको मिला होगा वो आपको कंप्लीट करना है। तो ये क्या है, प्रॉपर अप्रोच हो गया। यस, आगे बढ़ते हैं, ठीक है, फैकल्टी में आते हैं। Know your faculties, I request Ankit sir to.
यहाँ पे sir Satyajit sir, beg your pardon, एक चीज मैं और ऐड करना चाहूँगा बच्चों के लिए, वो ये है कि देखिए आपकी जो क्लास रहेगी ना छह से साढ़े दस, स्टार्टिंग में हमने बोला था कि आपको बहुत ज्यादा क्लास का लोड नहीं दिया जाएगा, we again stand by that.
हाँ सर, हाँ सर, हाँ, hmm,
आप यहाँ पे ये देख रहे होगे कि आपका जो शेड्यूल है नाइन, ठीक है, ट्वेंटियथ में से स्टार्ट हो रहा है और थर्टी फर्स्ट अक्टूबर दो हजार पच्चीस तक खत्म हो रहा है। अब इसमें जैसा सर लोग बता रहे हैं बिल्कुल छह बजे से साढ़े दस बजे तक क्लास रहेगी, वो अवेलेबिलिटी ऑफ टीचर है, बट पढ़ाया जाएगा क्लास में इफेक्टिवली ढाई से तीन घंटे ही।
ढाई से तीन घंटे फैकल्टी क्लास लेगा।
हम्म
उसके बाद अगर कोई डाउट रहता है तो वो आपके साथ एक घंटा उसके पास फ्री टाइम है, ठीक है, वो आपके पास भी फ्री टाइम है, क्लास खत्म हो जाती है, बच्चे चले जाते हैं, जो लोग अपना डाउट पूछना चाहते हैं वो लोग वहां पे बैठ के फैकल्टी से इंटरेक्ट भी कर सकते हैं, फैकल्टी डाउट भी बताएगा, और वो डाउट केवल सब्जेक्ट के भी नहीं होते हैं, बेसिकली आपके जो भी पर्सनल डाउट्स हो रहे हैं प्रिपरेशन को लेके, मोटिवेशन डाउट्स हो रहे हैं, ठीक है, वो भी वहां पे क्लियर किया जाता है। इसीलिए स्टार्टिंग में हमने कहा था कि धीरे धीरे चीजें चलती है, आपको बॉम्बार्ड वो चार घंटे पांच घंटे की क्लास से अभी नहीं किया जाएगा, आपको तीन ही घंटे पढ़ाया जाएगा, वो आपको इस शेड्यूल से दिख रहा है, बड़े हौले हौले चीजें चलेंगी। क्यों sir Kailash sir?
Yes sir, so depending upon the subject and importance sir, slowly आराम से पढ़ेंगे सर इस बैच में, कुछ हड़बड़ी नहीं रहेगा sir. For example irrigation engineering शुरू हो रहा है फ्रॉम ट्वेंटी में, सो क्लास रहेगा छः बजे से साढ़े आठ नौ बजे तक मैक्सिमम। सो इनिशियली स्लोली जाएंगे। सो उसके बाद में आपको ना एक घंटा टाइम मिलेगा भाई साहब, आप पूछ सकते हो फैकल्टी को कुछ भी doubts. So you can have a very nice discussion with faculty. Next हम लोग let us discuss about the faculties कौन कौन है, बोलने की जरूरत भी नहीं है भाई साहब, सभी लोगों को पता है। So everyone knows Ankit sir, Ankit Sharma sir is a very nice faculty, सभी लोगों को पता है। नेक्स्ट आते हैं बादल सोनी सर। बादल सोनी सर के बारे में मैं क्या ही बोलूं, सभी लोगों को पता है कि बादल सर जो जब जियोटेक पढ़ाता है ना, सो और कोई बंदा भी इसे जियोटेक नहीं पढ़ा सकता। So I want Satyajit sir to say some few words about Badal sir, क्योंकि ये उनके बहुत अच्छे दोस्त हैं।
सर देखिए यहाँ पे स्टूडेंट्स के लिए भी देखिए all the teachers are specialized in their subjects, yes, and सारे टीचर्स को ऑलमोस्ट टेन इयर्स का एवरेज एक्सपीरियंस है, and all the faculties have taken classes all over India, चाहे वो नॉर्थ इंडिया हो, साउथ इंडिया हो, let it be North India, South India, East India, West India. So faculties are very good in Hindi, English, and उनको अच्छे से पता है कि स्टूडेंट्स किस टॉपिक में किस चीज में प्रॉब्लम फेस करते हैं। तो all the faculties details can be found in the app, उस पर भी हम आएंगे। यस, तो Ankit Sharma sir and Badal sir have been uh, creating top rankers from last one decade in GATE and ESE, myself Satyajit, and we have Mrigank sir, Sovi Srivastav sir, who are very expert faculties, and we have Kailash sir here, who is expert in hydrology, irrigation. Yes, we have Amul Ratan sir, who is one of the best faculties in the country in aptitude. We have Puneet Sharma sir for mathematics, and he sir is himself, we can say that he tells that mathematics is a beautiful story. Yes, and we have Ashutosh Saxena sir for reasoning, verbal reasoning and logical reasoning. So आप फैकल्टीज के डिटेल्स आपको ऐप में भी मिलेंगे। अगर हम सारे फैकल्टीज आएंगे, सारे फैकल्टीज के इतने सारे अचीवमेंट्स हैं, that will take 15-20 minutes. Yes, so we'll go to the exploring the batch.
तो एक्सप्लोरिंग द बैच, इसमें बेसिकली हम ऐप के बारे में थोड़ा बताएँगे आपको कि बैच में क्या-क्या अवेलेबल है और ऐप पे आप उसको कहाँ सर्च कर सकते हैं। यस, सो देखिए ये है, आप कोई भी बैच है आप ऐप पे उसको सर्च कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे लिखा है सर्च इंजन में जाके आपने अगर श्रेष्ठ लिखा या पराक्रम लिखा तो वो आपको सर्च होके आ जाएगा। तो I will ask Ankit Sharma sir to put some more light on it.
देखिए बच्चों, यहाँ पे मैं आपको बहुत क्विक, अ, फटाफट यहाँ पे बता देता हूँ, टाइम वेस्ट ना करते हुए, क्योंकि जो जानकारी आपको चाहिए थी वो हमने दे दी। क्योंकि यहाँ पे सर्च बार है, अब जो भी आप बैच ढूंढना चाहते हो, जैसे कि ये श्रेष्ठ बैच है, तो श्रेष्ठ बैच आप सर्च बार में श्रेष्ठ लिखोगे, ESE plus GATE plus PSU, तो बैच की लिस्ट खुल जाएगी। वहां पे इस तरीके से एक पोस्टर दिख रहा होगा, राइट, सिविल का पोस्टर दिख रहा होगा, तो यहाँ पे आपको कॉस्ट और बाय नाउ दिख रहा होगा, बाय नाउ क्लिक करके आप आगे प्रोसीड करोगे। तो सर्च में आपको श्रेष्ठ लिखना है, S H R E S H T H, right. तो इस तरीके से आप प्रोसीड करोगे। फिर जब आप, ठीक है, देखोगे तो उसमें डिटेल्स आपको खुल जाएगा कि बैच में क्या-क्या ऑफरिंग मिलेगी। जो जो अभी हमने आपको बताया वो सारी यहाँ पे ऑफरिंग दिख जाएगी, कैसे कैसे आपका बैच आगे बढ़ेगा, उसका प्लानर क्या है, डिटेल प्लानर मिल जाएगा, आपके टीचर्स यहाँ पे दिख जाएंगे, कैलाश सर, शोभित सर, ठीक है, और वो क्या-क्या सब्जेक्ट्स डील कर रहे हैं वो सारी चीजें यहाँ पे आपको दिख जाएंगी पूरी क्लैरिटी के साथ, राइट। फिर आपको सब्जेक्ट वाइज क्लासेस मिलेगा, शेड्यूल मिलेगा और नोटिस मिलेगा। नोटिस में कोई इंफॉर्मेशन है कि आपकी डीपीपी अपलोड हो गई, आपका टेस्ट अपलोड हो गया, तो वो सारी चीजें आपको यहाँ पे नोटिस सेक्शन में मिल जाएंगी। और इस तरीके से आपको, ठीक है, सब्जेक्ट्स दिखाई देंगे, irrigation, fluid mechanics, hydraulic machine, इस तरीके से आपको सारे सब्जेक्ट्स दिखाई देंगे। अब आप किसी एक सब्जेक्ट पे जाते हो, किसी एक सब्जेक्ट पे क्लिक करते हो, तो यहाँ पे आप ऑल कंटेंट क्लिक करोगे, तो ऑल कंटेंट जब क्लिक करोगे तो लेक्चर्स, नोट, डीपीपी, ठीक है, डीपीपी दिखेगी, डीपीपी पीडीएफ दिखेगा, वीडियो, डीपीपी के वीडियो सॉल्यूशन दिखेंगे। और इसमें एक और चीज ऐड होगा जो कि आपका प्रैक्टिस शीट है। प्रैक्टिस शीट शायद डीपीपी में ही अपलोड होता है, तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हो, राइट। फिर इस तरीके से आपका खजाना है। खजाना में बेसिकली क्या है कि आपका वो सारी चीजें मिल जाएंगी आपको खजाना में कि जो भी आपके रिकॉर्डेड लेक्चर्स हैं, हमारे फैकल्टीज ने, पूल ऑफ फैकल्टीज ने किसी दूसरे बैच में कुछ और पढ़ाया है, जैसे कि आपका आ, मान लो किसी बैच में मैंने सीपीएम पढ़ाया है और किसी और सत्यजीत सर ने सीपीएम पढ़ाया है, तो आपको सत्यजीत सर का भी सीपीएम मिलेगा, मेरा भी सीपीएम मिलेगा, तो everything will be readily available in the Khazana. खजाना आपको बहुत ज्यादा ही मदद करता है आपके एग्जाम में। किस एग्जाम में? प्रिपरेशन के एग्जाम में तो मदद करता ही करता है। रैदर अगर आप कॉलेज गोइंग हो, कॉलेज में आपका स्टील स्ट्रक्चर चल रहा है, बट अभी करंटली आपके बैच में स्टील स्ट्रक्चर नहीं चल रहा है और आप पढ़ना चाहते हो कि स्टील स्ट्रक्चर मुझे पढ़ना है, तो स्टील स्ट्रक्चर आपको खजाना में मिल जाएगा। वहां से पढ़ के आप अपने कॉलेज एग्जाम में भी एक्सेल कर सकते हो। क्यों sir?
Yes sir. Sir, many students even जो पास आउट भी हैं, मान लीजिए कि पास आउट में आपके दो टाइप के एक्सपीरियंस होते हैं, कुछ लोग जॉब होल्डर्स होते हैं, और जो लोग सोचते हैं कि नहीं मैं full time one year prepare करूँगा। अब मान लीजिए कि वो इवनिंग में क्लासेस कर रहे हैं और उनके पास ऑप्शन है कि उनके पास बाकी फ्री टाइम में अगर वो उनके कोई सब्जेक्ट में डाउट्स हैं या फिर उनको लगता है कि मैं अभी वेट कर, मैं जब वो सब्जेक्ट शुरू होगा लाइव उससे पहले मैं एक बार देखना चाहता हूँ, तो उनके लिए भी ये फैसिलिटी है। एंड कॉलेज गोइंग स्टूडेंट्स के लिए दिस खजाना is a very good thing, because उसमें क्या होता है कि देखिए हर कॉलेज के अलग-अलग शेड्यूल होते हैं, फर्स्ट ईयर का अलग होता है, सेकंड का अलग होता है। अब हम first year, second year, third year हर यूनिवर्सिटीज के सब्जेक्ट के सीक्वेंस को फॉलो एग्जैक्टली नहीं कर सकते, राइट। लेकिन अगर आपके पास खजाना है तो आप अपने रिक्वायर्ड सब्जेक्ट्स खजाना से पढ़ सकते हैं।
डेफिनेटली सर, तो ऑल टेस्ट शेड्यूल नोटिसेज आपको इस तरीके से प्रोवाइड कर दिए जाएँगे, ठीक है। मॉक टेस्ट आपके मॉक टेस्ट वन, मॉक टेस्ट टू इस तरीके से आपके ऐप में दिखाई देंगे, राइट। फिर जो भी अनाउंसमेंट है वो यहाँ पे दिखाई दे जाएगा कि जैसे कि आपका टेस्ट अपलोड हो गया है, डीपीपी अपलोड हो गया, और कोई इन्फॉर्मेशन, जैसे कि कई बार हम फैकल्टीज आपके बैचेस में रेगुलर इंटरेक्टिव सेशंस लेते हैं तो वो सारे इंटरेक्टिव सेशंस भी यहाँ पे दिख जाएँगे आपको। इस तरीके से आपको डीपीपीज दिखाई देंगी, राइट, और उनके वीडियो सॉल्यूशंस भी मिलेंगे, टेस्ट पेपर्स इस तरीके से आपको टेस्ट दिखाई देगा कि प्रीवियस और नेक्स्ट क्वेश्चन पे आपको जाना है, ऑप्शंस को क्लिक करना है, आपका सही होगा गलत होगा तो यहाँ पे सब दिखाई देगा आपको, राइट। तो इस तरीके से डाउट इंजन हमारा वर्क करता है। ये क्लास चल रही है, इस तरीके से आपका कोई एक पर्टिकुलर स्लाइड है, इस पर्टिकुलर स्लाइड पे जाके आप क्लास में डाउट पूछ सकते हो, ठीक है। जैसे कि ये रहा, और क्लास में इस तरीके से आपका पोल भी चलता है, जैसे फैकल्टी क्वेश्चन करवा रहे हैं, यहाँ पे साइड में आपका पोल आएगा, टाइमर चलेगा कि आपके पास तीस सेकंड है, चालीस सेकंड है, तो ये आपका इस तरीके से टाइमर भी चल जाएगा। फिर आप कोई चीज हमें सजेस्ट करना चाहते हो वो भी बताओ, बता सकते हो। यहाँ पे फैकल्टी की क्लास में आपको क्या पसंद आया तो आप रेटिंग भी दे सकते हो। तो ये सारी फैसिलिटीज आपको अवेलेबल है। अगर कोई इशू आता है तो वो आप लोग रिपोर्ट भी कर सकते हो, ठीक है। हमारा एआई बॉट है मित्रा, जिससे आप चैट करके अपने इशू सॉल्व भी कर सकते हो। तो ये सारी चीजें हैं, तो बहुत सारी चीजें आपको यहाँ पे अवेलेबल है दोस्तों। तो इट इज हंड्रेड परसेंट पूरा कंप्लीट पैकेज है। क्यों सर?
सर, स्टूडेंट्स आजकल क्या है कि हमारे स्टूडेंट्स काफी टेक सेवी हैं, मतलब टेक्नोलॉजी ऐप बेस्ड चीजें वो जल्दी पकड़ लेते हैं। तो स्टूडेंट्स से मैं एक रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आपको, अ, कुछ भी कंफ्यूजन होता है तो we are there to help also, and हमारा टेक्निकल टीम भी है, हम खुद फैकल्टीज भी अवेलेबल हैं। लेकिन अगर आप एक बार ऐप जाके खुद एक्सप्लोर करोगे ना तो ऐप इतना यूजर फ्रेंडली है कि आपको अपने आप ही बहुत कुछ समझ में आ जाएगा। सो, हाँ, हाँ, हेल्पलाइन नंबर सब कुछ है, the support is there, but I feel the students are very smart.
हेल्पलाइन नंबर।
अगर आप थोड़ा टाइम स्पेंड करोगे ना तो आप खुद ही सब समझ जाओगे।
हाँ, आजकल के बच्चों को ऐप के बारे में कुछ बताने की जरूरत नहीं है सर, हमसे ज्यादा उन्हें पता है।
<laughs> एक्चुअली कुछ एक्चुअली सम थिंग्स क्या होता है, जैसे कुछ स्टूडेंट्स मुझे पूछते हैं कि सर ये वाला थोड़ा बता दीजिए, तो मैं कुछ दूसरे स्टूडेंट से पूछता हूँ, वो लोग क्लियर कर देते हैं पहले कि मैं पहले क्लियर करूँ। सो, Thank you for all the students and और हमारे टेलीग्राम ग्रुप्स भी हैं, Satyajit sir PW, Kailash sir PW, Ankit sir PW। तो आप अगर कुछ भी आपका क्वेरीज है अबाउट एडमिशन या फिर आपको कि बैच में लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, कौन सा बैच लेना चाहिए, आपका कौन सा रिक्वायरमेंट है, तो you can always post your questions in the Telegram group. We are always happy to help you out.
Definitely sir, definitely. Kailash sir, your concluding remarks, क्योंकि बैच आप ही स्टार्ट करने वाले हो।
Sir, uh, to conclude the thing, sir, I want, uh, each and every student who are preparing seriously for the GATE 2026, you can join this batch. और एक बात बोल रहा हूँ, this batch is for GATE 2026, GATE and ESE batch. Let's meet in the class. Thank you each and everyone.